अभी हम प्रॉब्लम 3.8 कने जा रहे हैं नेमन की बुक से और इसमें है स्टेट्मेंट के टू सेमे किनेक्टे मिटेरिल्स है इसमें प्रॉप्टिक्स एक्सेप्ट उसमें बेंड गैप जो दोनों का है डिफरेंट है और उसके साथ साथ इनकी इंट्रिंजिक कंसेंट्रेश पर है तो हमने यह रेशियो फाइंड और करने हैं बाकी प्रॉपर्टिस उसके सेम हैं लेकिन यह चीज़ें इसकी डिफर करती हैं हमें पता है यह रिलेशन जिसमें बेंड गैप इन्वाल होता है और वो यह है ठीक हो गया तो फिर्स्ट पॉर ए मिटीरियल या फार मिटीरियल ए हम यह लिख देंगे एंसी क्योंकि इन्होंने एक ही टंप्रेचर पेंका रेशियो फाइंड करने को कहा है ना तो एंसी और एंवी की वैल्यूस टंप्रेचर पे डिपेंड कर रही होती हैं तो अगर दो दोनों मेटेडियल की एंसी और एंवी की वैली सेम होगी और मजीद है कि इन्होंने बोला है कि इन दोनों की सेम प्रोपटीज है ना बेंगरिंद साफिय प्ररींट अ और इंचरिंसि कनें सैंगे तो इंस पईमेंस के मिटिरीयल की सैम प्रोपटीज था इनकी जो होल और Elizabeth टोन्स की effective masses होंगे वो भी almost same होंगे तो इस वज़ा से Nc और Nv दोनों materials का common होगा तो वो हम उन दोनों का same ले लेंगे और for material B, Nib equals Nc Nve to the power minus Egb by kt तो दोनों का ratio find out कर लेते हैं 2 kt ठीक है दोनों का ratio find out कर लेते हैं तो यह दोनों कैंसल हो जाएंगे यहांवे बचाएगा minus Ega by 2 kt ठीक है divided by minus Egb by 2 kt तो आब यह उपर ले जाते हैं इसके power positive हो जाएगी powers add हो जाएगी basis same करके whenever 2 kt में common ले रही हो ठीक है यह common ले रही है तो बचके minus Ega plus Egb ठीक है तो E to the power यह हम चीज़ें calculate करते हैं इसको मैं पहले लिख रही हूँ just ऐसी divided by 2 kt इसको मैं evaluate करते हूं separate ती और यहां पर हम इसको values को put कर देंगे और यह Nia divided by Nib देगा जो कि हमने calculate करना था तो Egb minus Ega जो है हमारे पास यह था 1.2 minus 1 और इन electron volts ठीक है इसकी value 1.2 electron volt थी इसकी 1 तो 0.2 electron volt आ जाएगा ठीक है और इससे multiply करते हैं charge on electron से E की value put कर दें 1.602 minus minus 19 तो यह जोल में आ जाएगा ठीक है तो यह आप इसको multiply कर लें तो यह और यहां पी आप values को put कर देते हैं और आए डिए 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 टो पार उपर आजाएगा 0.2 minus 1.602 minus 19 divided by 2 into k 1.38 minus 23 into temperature which is 300 तो यह सारा कुछ power में आ रहा है चाहां यह पहले power evaluate करें फिर E की power यह लें तो आपके पास जो answer बनता है देखते ही क्या आता है तो इसका answer 47.9 आता है ठीक है 47.9 इसका answer आता है इसका कोई unit नहीं होगा क्योंकि यह दोनों ratios है ना similar quantities की तो उनकी units cancel हो जाते हैं तो यह इसका answer आ जाता है 47.9 कर दो आता है